हेलो बच्चों, मैं सत्यम सर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे physics gyaan mukesh nayak चैनल पर। तो चलो इस लेक्चर में हम लोग बहुत बढ़िया और एक सबसे इंटरेस्टिंग चैप्टर आप कह सकते हो वो स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिस चैप्टर का नाम है motion in plane. प्लेन मतलब क्या सर? एरोप्लेन तो दिख रहा है सर, वही प्लेन है क्या? नहीं भाई, प्लेन मतलब एरोप्लेन नहीं, ये हमारा प्लेन अलग है, ठीक है। तो इस प्लेन के बारे में तो हम लोग देखेंगे आगे, बट अभी मोशन मतलब क्या? मोशन मतलब आपको दिख रहा है ये साइकिल चला रहा है भाई ये बंदा, और ये बोटिंग कर रहे हैं। मोशन मतलब सर इसका मतलब कुछ तो मूवमेंट से रिलेटेड है। यस करेक्ट, मोशन मतलब चीजें मूवमेंट से रिलेटेड है बेटा, करेक्ट। तो अभी इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ेंगे? इस चैप्टर का पहला बेस आपका क्या था? नाइन्थ स्टैंडर्ड में आपने डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, स्पीड, वेलोसिटी के बारे में पढ़ा होगा, तो वो आपका इस चैप्टर में बेस बनता है। बट ठीक है, आपको मुझे पता है हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ, याद नहीं आ रहा है बेटा, कोई प्रॉब्लम नहीं। हम लोग एकदम इतना बेसिक से स्क्रैच से चीज़ों को स्टार्ट करेंगे और एडवांस लेवल तक जाते लेके जाएंगे। आपको पता है टेक्स्ट बुक से भी आपको अलग चीज़ें मिलने वाली है, तो बहुत सारी चीज़ें आपको अच्छे से पढ़ने मिलेगी। तो चलो बिना समय गवाए हम लोग स्टार्ट करते हैं। इसमें motion in plane में आपको जब भी चैप्टर स्टार्ट होता है तो कैन you recall में कुछ क्वेश्चन है, तो कुछ क्वेश्चन बेसिक से है तो उनको देख लेते हैं। What is meant by motion? What is meant by motion मतलब क्या? मोशन का आंसर मतलब क्या, रीजन मतलब मोशन क्या होता है ये पूछा है। तो मोशन मतलब होता है बेटा it is a change in the position of an object with time. मतलब किसी ऑब्जेक्ट के पोजीशन में change with respect to time. अगर किसी ऑब्जेक्ट के पोजीशन में टाइम के साथ चेंजेस हो रहे हैं तो उसे हम लोग कहते हैं मोशन। ठीक है, ये पहला चीज क्लियर हो गया। देन रेक्टिलिनियर मोशन मतलब क्या? वर्ड को ब्रेक कीजिए, रेक्टिलिनियर नाम आया ना, लीनियर नाम आया, लीनियर। लीनियर मतलब क्या होता है बेटा? लीनियर मतलब होता है स्ट्रेट लाइन। लीनियर मतलब क्या होता है? लीनियर मतलब होता है स्ट्रेट लाइन। तो जो भी मोशन स्ट्रेट लाइन एक सीधा चल रहा होता है उसे हम लोग रेक्टिलिनियर मोशन कहते हैं। देखो, when we require only one coordinate axis and time to describe a particle's position motion, it is said to be in linear motion or rectilinear motion. Clear है ना? रेक्टिलिनियर, लीनियर मतलब क्या? स्ट्रेट। ठीक है, तो बस स्ट्रेट लाइन मतलब सिर्फ वन एक एक्सिस के अलोंग। अच्छा सर एक्स एक्सिस क्या? नहीं, कोई भी एक्सिस हो सकता है, तीन एक्सिस होते हैं ना, देखा ना हमने सेकेंड चैप्टर में मैथमेटिकल मेथड्स में एक्स वाई और जेड, याद है एक्स वाई जेड। तो कोई भी एक एक्सिस के अलोंग मोशन होने दो, उसे हम लोग कहेंगे रेक्टिलिनियर मोशन। देन आता है what is the difference between displacement and distance travelled. पहले पढ़ लेते हैं फिर आते हैं कॉन्सेप्ट पर एग्जाम, एग्जाम्पल के साथ। Complete length of path between any two points is called distance, complete length, और displacement is the minimum distance from initial position to final position of particle. चलो इसमें नहीं बात करेंगे, हम लोग बात करेंगे एग्जाम्पल्स के साथ कि डिस्टेंस क्या होता है सर आपके लैंग्वेज में बताइए, और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है आपके लैंग्वेज में बताइए। चलो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के डिफरेंस पे ध्यान देना, अभी एकदम बढ़िया से देखेंगे। अभी डेफिनेशन से देखा जाए तो डिस्टेंस मतलब होता है एक्चुअल लेंथ ट्रेवल्ड, ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट मतलब होता है shortest distance between initial and final position, ठीक है, समझ में आ गया। डिस्टेंस मतलब एक्चुअली कितना चले और डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या? डिस्प्लेसमेंट मतलब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। एक सिंपल एग्जांपल के साथ एक्सप्लेन कर देता हूं। मान लो यहां पर आपका घर है, यहां पर क्या है आपका घर है, ठीक है, यहां पर आपका घर, उसके बाद इस घर से एक ऐसा रोड जा रहा है, सिंपल सा एग्जांपल बता रहा हूं आपको, ठीक है। चलो then यहां पर क्या है पता है क्या? यहां पर दो चीजें आपको अच्छे से बनाते हैं यार। यहां पर आपका घर था, घर से आपका एक रास्ता ऐसे जा रहा है, इधर एक गली है, इधर एक रास्ता ऐसा जा रहा है, ठीक है। अब ये ऐसे रास्ता जा रहा है, यहां पर आपका घर था, और इधर क्या है पता है क्या? इधर आपका क्लास है, ठीक है, इधर क्या है आपका क्लास है जहां पर आप ट्यूशन वगैरह पढ़ते हो, और क्लास के एग्जैक्ट बाजू में, क्लास के एग्जैक्ट बाजू में क्या है, एक कैफे, अलग कलर से बता देते हैं। क्लास के एग्जैक्ट बाजू में क्या है, क्लास के एग्जैक्ट बाजू में कॉफी शॉप है। चलो तो भी एकदम बढ़िया से देखते हैं, और इधर से भी आप जा सकते हो, बट इधर से जो जाने वाला रास्ता है ना वो बहुत खराब है। इधर क्या है, इधर का जा, इधर का जो रास्ता है ना वो रास्ता बहुत खराब है, जिससे आप मोस्टली अवॉइड करते हो ट्रैवल करना।
चलो अभी आते हैं हम लोग हमारे कॉन्सेप्ट के ऊपर। क्या बताया मैंने? चलो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है ये हमें देखना है। डिस्टेंस मतलब होता है एक्चुअल लेंथ कितना ट्रैवल किया, और डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या होता है shortest distance between initial and final position. तो चलो मान लो अभी आपका घर था, यहाँ से एक सी-, सीधा रास्ता आ रहा है इधर, यहाँ पर आपका क्लास है और इधर क्लास के ही बाजू में एग्जैक्ट कॉफी शॉप है, ठीक है। तो अभी ये बताना है मुझे कि आपको घर से क्लास आना है तो आप कैसे आओगे, घर से क्लास आना है तो कैसे आओगे, घर से क्लास आना है तो आप ये रूट फॉलो करोगे, ऐसे आओगे और इधर से आप यहाँ पर पहुंच गए क्लास को। लेकिन मुझे बताओ भाई, यही केस में अगर आपको कोई आपकी फ्रेंड ने बुला लिया, कोई आपकी फ्रेंड है उसने बुला लिया आपको तो घर से, और उसने कहा जल्दी आ जाओ कॉफ़ी पीते हैं, तो भाई तब तो आपको ये खराब रास्ता था, ये क्लास जाते वक्त आपको घर वालों, घर वालों को आपने बताया था कि ये खराब रास्ता, इससे मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन अभी आपके फ्रेंड ने बुला लिया तो भाई यहाँ से दौड़े दौड़े चले गए, जबकि क्लास उसके बाजू में ही था। गए कि नहीं गए? हाँ। तो बस ये जो है ये आपने शॉर्टकट फॉलो किया और ये आपका एक्चुअल लेंथ ट्रैवल किया था अगर आपको क्लास जाना था, बराबर। तो जो एक्चुअल डिस्टेंस ट्रैवल किया आपने इसे हम लोग डिस्टेंस कहते हैं। और अगर शॉर्टकट भी तो था आपको, कॉफी शॉप मतलब क्लास को भी तो आ सकते थे नहीं इस रास्ते से, क्लास को तो जानबूझकर लेट जाएंगे लेकिन कॉफी शॉप में नहीं, पहले जाके बैठेंगे पाँच मिनट। तो ये जो रास्ता हुआ ये शॉर्टकट हुआ, इसे हम लोग डिस्प्लेसमेंट के नाम से जानेंगे। क्लियर हो गया? तो डिस्टेंस मतलब क्या, एक्चुअल डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया, और डिस्प्लेसमेंट मतलब शॉर्टेस्ट शॉर्टकट, जो भी आपको शॉर्टकट मिलेगा वो। चलो उम्मीद है आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। Then इन दोनों चीज़ों में आपको डिस्टेंस डिफरेंस क्लियर हुआ होगा। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ था? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ था what is difference between uniform and non uniform motion. क्या है uniform and non uniform motion? Uniform word कहाँ सुना है, नॉन यूनिफॉर्म अभी मैं आपको बता देता हूँ। मान लो आपको कोई डिस्टेंस ट्रैवल करना था, ठीक है, अभी, और इधर भी कोई एक दूसरा बंदा है उसे भी डिस्टेंस ट्रैवल करना था, तो आप लोग क्या कर रहे हो अभी पता है क्या? डिस्टेंस ट्रैवल करना है तो आप कर कुछ नहीं रहे हो, यहाँ से ये जो जा रहा है ना, ये हर एक एक सेकंड के इंटरवल को मैंने डिवाइड कर दिया है। देखो इसने पहले एक सेकंड में कितना चला, ये पहले एक सेकंड में दस मीटर चला, then अगले एक सेकंड में भी कितना चला, ये दस मीटर चला, उसके बाद अगले एक सेकंड में भी ये कितना चला, उसके अगले एक सेकंड में भी दस मीटर चला सर, उसके अगले एक सेकंड में कितना चला, उसके अगले एक सेकंड में भी कितना चला, दस मीटर चला, फिर अगला एक सेकंड देखा फिर दस मीटर चला। इसका मतलब ये जो बंदा चल रहा है ये हर मीटर हर सेकंड में कितना चल रहा है? दस दस मीटर चल रहा है। तो मुझे बताओ इसकी स्पीड कितनी हो गई? सर इसकी स्पीड हो गई टेन मीटर एक सेकंड में, मतलब टेन मीटर पर सेकंड, सिंपल है। और ये जो दूसरा बंदा है, ये बंदा अलग अलग डिस्टेंसेस चल रहा है। ये अलग अलग डिस्टेंसेस कैसे चल रहा है? देखो पहले मैं इंटरवल तो एक एक सेकंड का ही लिया हूँ टाइम का, पहले एक सेकंड में ये दस मीटर चल लिया, ठीक है, फिर ये दो ही मीटर चला, अच्छा फिर ये बीस मीटर चल लिया, फिर ये पांच मीटर चला, फिर ये चार मीटर चला। मतलब मुझे बताओ ये हर एक सेकंड में सेम सेम ट्रैवल कर रहा है, अलग अलग ट्रैवल कर रहा है? सर अलग अलग ट्रैवल कर रहा है। तो बस यही चीज़ है ना बेटा कि अगर सेम टाइम में सेम डिस्टेंस ट्रैवल किया जाए तो उसे हम लोग कहते हैं यूनिफॉर्म मोशन, और अगर अलग अलग डिस्टेंस ट्रैवल किया जाए सेम इंटरवल में तो उसे हम लोग कहते हैं नॉन यूनिफॉर्म मोशन। चलिए, an object covers equal distance in equal interval of time तो उसे हम लोग कहते हैं यूनिफॉर्म मोशन, और object covers unequal distance in equal interval of time, unequal distance in equal interval of time, या इसको और एक तरीके से डिफाइन किया जा सकता है, डिस्टेंस को भी इक्वल ब्रेक में, इक्वल्स में ब्रेक डिवाइड कर सकते हैं ना, ब्रेक कर सकते हैं, equal distance in equal distance in unequal interval, equal distance in unequal interval, ठीक है। तो ऐसे भी इसे डिफाइन किया जा सकता है। तो ये हुआ आपका बेसिक सा पार्ट। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्या दिया हुआ है आगे देखो। देखो अभी रेक्टिलिनियर मोशन के डेफिनेशंस वगैरह दे रखे, उसके पहले रेक्टिलिनियर मोशन के डेफिनेशन के पहले कुछ साइन कन्वेंशन वगैरह होते हैं या कुछ एग्जाम्पल दे रखे होते हैं, ठीक है। <clears throat> देखो एक ब्लैंक पीपीटी ऐड कर देते हैं। वन डी मोशन को ही हम लोग रेक्टिलिनियर मोशन कह सकते हैं, इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अभी देन बात आती है टू डी मोशन की। टू डी का मतलब क्या होता है पता है? टू डी का मतलब होता है टू डायमेंशनल, मतलब आपका जो मोशन हो रहा है ना वो दो डायमेंशंस में हो रहा है, तो इसे हम लोग कहते हैं टू डायमेंशनल मोशन, ठीक है। ये टू डी मोशन को हम लोग कहते हैं motion in plane. प्लेन मतलब क्या? एरोप्लेन नहीं होता है, मैं बोला था एरोप्लेन वाला प्लेन नहीं, प्लेन मतलब क्या? प्लेन मतलब ये जो बोर्ड आपको दिख रहा है ना जिस पे मैं लिख रहा हूँ, आप जो नोट्स बना रहे हो ना, हाँ वो नोट्स जिस पे बना रहे हो वो पेज भी एक प्लेन। एक प्लेन मतलब क्या? दो एक्सिस से मिलकर एक प्लेन बनता है। इसका मतलब motion in plane मतलब टू डी क्यों कहते हैं उसे? क्योंकि उसमें दो एक्सिस इन्वॉल्व हुए रहते हैं, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल बता देता हूँ यहाँ पे बस, जैसे कि एग्जाम्पल होता है सर्कुलर मोशन, देखेंगे हम लोग आगे थोड़ा बहुत इसके बारे में। देन हम लोग देखने वाले प्रोजेक्टाइल मोशन, बहुत डिटेल में देखेंगे इसके बारे में।
तो ये मोशंस टू डी मोशंस कहलाते हैं, ठीक है। पढ़ने वाले हम लोग आगे। अभी तो पहले हम लोग रेक्टिलिनियर मोशन स्टार्ट करेंगे और कुछ थ्री डी मोशन भी होते हैं, थ्री डी मोशन थ्री डायमेंशन में होते हैं, तो इन्हें हम लोग मोशन स्पेस में मोशन हो रहा है ऐसा कहते हैं। तो स्पेस मोशन या मोशन इन स्पेस कहा जाता है इन्हें। ये आपके सिलेबस में ही नहीं है, थ्री डी मोशन आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है। चलो then क्या दिया है देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट तो रिकॉल कर लिए हमने। चलो अभी हम लोग चलते हैं कुछ डेफिनेशंस की ओर। क्या क्या डेफिनेशंस होते हैं देखो। डेफिनेशन रेक्टिलिनियर मोशन में, when we require only one coordinate axis and time to describe a particle's position, it is said to be in linear motion और रेक्टिलिनियर मोशन। मतलब कोई पार्टिकल स्ट्रेट चल रहा है, ये हमने फिर से तीसरी बार देख रहे हैं, एक ही एक्सिस लग रहा है या टाइम और एक ही एक्सिस लग रहा है तो उसे रेक्टिलिनियर मोशन कह देते हैं। Then next चीज क्या होता है, नेक्स्ट चीज होता है displacement. The displacement of an object between T1 and T2 is the difference between position of vectors of the object at the two instances. Position of vectors में डिफरेंसेस मतलब क्या, सबसे पहले तो डिस्प्लेसमेंट को S से डिनोट किया जा सकता है और ये डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है। डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में क्या डिफरेंस था तो ये बता सकते थे, एक्चुअल पाथ और शॉर्टेस्ट पाथ तो है ही, उसके साथ साथ डिस्टेंस एक स्केलर क्वांटिटी है और डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है। याद है हमने स्केलर वेक्टर पढ़ा था लास्ट चैप्टर, तो उस चैप्टर में हमने मेंशन कर रखा था ये सारी चीज को। तो ये एस वेक्टर जो है ना, चेंज इन पोजीशन वेक्टर कह सकते हो। मान लो let position vector be x one vector and x two vector, तो ये दो पोजीशन वेक्टर है। मान लो मेरा पार्टिकल यहाँ पर था तो उसे एक्स वन वेक्टर कह दिया और वो इधर चला गया, ऐसे यहाँ से यहाँ चला गया एक्स वन से एक्स टू पर, तो मुझे बताओ डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस मतलब difference between position vector S vector हो जाएगा। इसे आप डेल्टा एक्स वेक्टर के नाम से भी जान सकते हो, ये हो जाएगा x two vector minus x one vector. बस यही आपको इसके डेफिनेशन में देखने को मिलेगा, ठीक है। चलो क्लियर हो गया आपको, यहाँ तक सारी चीजें क्लियर है। Then path length पर आते हैं और पाथ लेंथ पर आने के बाद आपको मैं एक एग्जांपल लेके डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस दोनों बताता हूँ। पाथ लेंथ मतलब क्या है, this is the actual distance travelled by the object during its motion, actual distance travelled by the object during its motion. अभी देखो, चलो ध्यान देना, यहाँ पर मैं एक कोऑर्डिनेट एक्सिस बना लिया हूँ, जीरो वन, चलो यहाँ तक चीज़ें सही चल रही है। अभी कोई एक पर्सन था, वो एक पर्सन यहाँ पर खड़ा था, यहाँ पर खड़ा मतलब कहाँ पर खड़ा है बेटा, वो ओरिजिन के ऊपर खड़ा है। वो कहाँ खड़ा है, ओरिजिन के ऊपर ना खड़ा है वो, हाँ ये ओरिजिन के ऊपर खड़ा है। अभी मैं इसको थोड़ा सा भगाता हूँ, ट्रैवल कराता हूँ इसको अभी थोड़ा। तो इसने यहाँ से इधर ट्रैवल किया, यहाँ तक आ गया, थ्री तक आ गया। ठीक से ध्यान देना, लिखने आऊँ बट कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग ये उसका इनिशियल पोजीशन हो गया, ये क्या हो गया उसका इनिशियल पोजीशन। ठीक है सर, इनिशियल पोजीशन बात तो क्लियर है। इनिशियल पोजीशन हो गया, ये ये पर्सन इधर जा रहा है, इधर जा रहा है किधर मतलब थ्री पर चला गया वो। कितना डिस्टेंस चला वो, थ्री डिस्टेंस हो गया थ्री। ये केस वन हो गया। तो केस वन में ठीक से ध्यान देना, डिस्टेंस कितना हुआ बेटा, डिस्टेंस हुआ थ्री सर, थ्री मीटर बोल दो, ये मीटर है सारा तो। और डिस्प्लेसमेंट भी कितना हुआ थ्री मीटर इनिशियल से फाइनल। अच्छा सर ठीक है। देन ये और थोड़ा आगे गया, फोर तक चला गया। तो सेकंड केस में कहाँ पे होगा, सेकंड केस में डिस्टेंस कितना होगा, सेकंड केस में डिस्टेंस होगा फोर मीटर और डिस्प्लेसमेंट भी होगा फोर मीटर। ठीक है सर। अभी यहाँ से चलने के बाद उस बंदे ने टर्न लेके फिर वो टू पे आके रुक गया, मतलब उसने टर्न लिया और फिर टू पे आ गया। अच्छा, पहले केस में कहाँ पे रुका हुआ था, पहला केस यहाँ पे रुका हुआ था वन नंबर, दूसरा केस कहाँ पे रुका हुआ था, यहाँ पे रुका हुआ था दो नंबर, तीसरे केस में यहाँ पे आके रुक गया थ्री नंबर। थ्री नंबर में अभी आपको डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बता सको आप तो यार बहुत बढ़िया चीज़ हो जाएगी, समझ में आ जाएगा, ऐसा समझ लूंगा मैं। सर वन से टू पे चला गया, टू डिस्टेंस है क्या? नहीं, डिस्टेंस मतलब सच में कितना चला है। ये पहले वन से फोर तक चार चला था, फिर चार से फिर दो तक आने के लिए वन टू फिर दो चला, तो डिस्टेंस हो गया आपका सिक्स मीटर। एक्चुअली वो अभी तक सिक्स मीटर ट्रेवल किया है। डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या होता है, इनिशियल से फाइनल पोजीशन तक का सिंपल डिफरेंस। मुझे बताओ इनिशियल जीरो पे था, फाइनल टू पे, तो इसका डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया, डिस्प्लेसमेंट हो गया टू मीटर। समझ में आया आपको डिस्प्लेसमेंट, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। और एक चीज, डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है, और ये वेक्टर क्वांटिटी अगर आपको सॉल्व करना है अच्छे से तो साइन कन्वेंशन इंपॉर्टेंट होता है। तो साइन कन्वेंशन क्या याद रखोगे आप वेक्टर्स में, देखो सिंपली आपका कोऑर्डिनेट साइन कन्वेंशन याद रखो। इधर से इधर जा रहे हो तो प्लस, ऊपर जा रहे हो तो प्लस, नीचे जा रहे हो तो माइनस, और इधर लेफ्ट में जा रहे हो तो भी प्लस। ठीक है, सॉरी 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 लेफ्ट में माइनस, गलती से मिस्टेक हो गया भाई, चलो ठीक है। तो मुझे बताओ अभी यहाँ से डिस्प्लेसमेंट तो प्लस में ही था ना, यहाँ पर भी प्लस में था, यहाँ पर भी प्लस में था, यहाँ पर भी प्लस में था, तो ये चीज़ ठीक है। देन और आगे भेजो इसको, और आगे भेज के उसको मैंने यहाँ लेके आ गया, ये मेरा हो गया फोर्थ केस। फोर्थ केस में यार आप डिस्टेंस बताओगे और फिर डिस्प्लेसमेंट बताओगे।
सर अभी तो कुछ वो चला ही नहीं है ना, वापस आ गया ना वहाँ पे। मेरे भाई चल के वापस आया है, चार पहले चला और फिर चार चला, तो four plus four eight metre distance travel किया, डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? सर जहाँ से स्टार्ट किया था वही आ गया, तो इनिशियल और फाइनल पोजीशन में कोई गैप नहीं है, इनिशियल और फाइनल पोजीशन में कोई गैप नहीं है बेटा, तो मुझे बताओ वो तो ज़ीरो हो गया ना, डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो मीटर हो गया। हाँ सर सही है, चलो और थोड़ा आगे लेके चलो। सर बस हो गया, इसको कितना भगाओगे, थोड़ा सा बस लास्ट फिफ्थ तक लेके चला गया। फिफ्थ केस में आप डिस्टेंस बताओगे और डिस्प्लेसमेंट भी बताओगे। डिस्टेंस कितना चला सर? यहाँ तक फोर तक तो वो आठ चला था और तीन चला, आठ और तीन ग्यारह मीटर चल गया। सर डिस्प्लेसमेंट तो लेकिन इनिशियल से फाइनल तो वन टू थ्री ही है, तो थ्री मीटर लिख दूंगा। बेटा गलत है, गलत है डिस्प्लेसमेंट। क्यों सर गलत है? अरे बेटा और ये इनिशियल पोजीशन से लेफ्ट में जाएगा ना, तो ये इनिशियल पोजीशन से लेफ्ट में जाएगा तो माइनस थ्री मीटर देना पड़ेगा। समझ में आ गई अब चीज़ या नहीं समझ में आई भाई? इसी चीज़ से आपको डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट मुझे भरोसा है कि क्लियर हो गया होगा। ऐसे आप एन नंबर ऑफ हज़ारों लाखों एग्जाम्पल्स बनाकर आप यूज़ करके आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हो। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। अभी आप टेक्स्ट बुक में देखोगे तो आपको और भी बहुत सारी चीज़ें, average velocity, average speed, but वो सारी चीज़ें हम लोग अभी आपको तो पता है, वो सारी चीज़ें हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। अगले लेक्चर में आने से पहले करना क्या है आपको, बुक में आगे ग्राफ्स दिख रहे होंगे, तो अगले लेक्चर में आने से पहले थोड़ा सा बेसिक बेसिक ग्राफ पढ़ के आइएगा। कहीं पर भी देखिएगा बेसिक्स ऑफ ग्राफ, maths में बेसिक बेसिक क्या होता है ग्राफ्स के बारे में, तो और मज़ा आ जाएगा। चलो तो यार मैं सत्यम भंडारी यही रुकता हूँ, हम लोग मिलने वाले अगले लेक्चर में। उम्मीद है आपको इस चैप्टर में, आज के लेक्चर में, पहले लेक्चर में मज़ा आया होगा। तो अगले लेक्चर से और मज़ा आएगा। कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है, इंपॉर्टेंट है सीईटी के लिए भी और 12th के लिए भी बेसिक चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यार पढ़ते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को अपने दोस्तों तक, ठीक है। तो चलो बाय बाय, टेक केयर, मिलेंगे अगले लेक्चर में। पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए।